Hello friends, आज मैं आपको 2002 की The Dreamers ये मूवी एक्स्लिमेंट करने वाला हूँ इस मूवी में एक American student perish जाता है और वहाँ पर अजीब से twins से मिलता है या उसके friends बन जाते हैं पर इन brother और sister का relationship बहुत ही अजीब है इसके बाद क्या होता है यहां हम explanation में जानेंगे कुछ movies होती है जिसमें बाहर जो चल रहा है वही चीज़े characters के अंदर भी conflict करती है उसी तरह कैसी ये movie है external चीज़े इनके अंदर की emotional और mindset को represent करती है जैसे movie progress होगी और ending होगी तो यह सब चीज़े में आपको समझाऊंगा तो चली इसे explain करना start करते है movie start होती है और हमारा main character जिसका नाम है Matthew ये introduce होता है ये Matthew ही है जो हमें सब story सुना रहा है Matthew अपने education complete करने के लिए अमेरिका छोड़ का directly Paris आ जाता है Matthew को movies बहुत ही पसंद आती है इसने बहुत सारी movies देखी है और सब चीज़े इसे movies के बारे में पता है इसी उसके movie के interest की वज़े से ही वो Isabel और थियो ये दोन twin से मिलता है movie की screening करने के लिए कोई भी restriction नहीं चाहिए इसलिए सब लोग बाहर वेट कर प्रदर्शन कर रहे होते है इसी जगाँ पर Matthew भी आ जाता है गेट के बास Isabel अहोती है उस कहती है कि मैं आस-पास तुम्हें हमेशा देखती रहती हूँ पर हमेशा तुम अकेली ही होते हो Matthew भी उसे कहता है कि वो अमेरिका से आया है इसी वज़े से उसके कोई friends नहीं है Isabel अपने ब्रदर थी उसे भी Matthew को मिलाती है इसके बारे फिल्म्हें बारे में बात करते है और इनमें अच्छी bonding होती है थोड़ी देर में वहाँ पूली स्पोर्ट जाते है यह सब वहाँ से भाग जाते है देर राप तक अलग-अलग चीज़ों के बारे में बात करते है पैरिस की बीडिवा स्टीट से जाते होए Matthew को लगता है कि हो बहुत ही फॉर्चुनेट है उसके आच्छे से दो फ्रेंड्स बन चुके है Matthew जब घर पहुचता है तो अपनी मदर को लेटर लिखता है बहुत ही खुश है कि उसके आफ फ्रेंड्स बन चुके है जब वो सुबा उठता है तो उसे थियो का कॉल आता है थियो उसे आज राट डिनर के लिए घर बुलाता है Matthew शाम में उनके घर पहुचता है जब घर देखता है तो बहुत ही बड़ा घर होता है Isabella फिर मदर को मैथू से मिलवाने के लिए ले कर जाती है मदर को एक्सपेक्टर नहीं था कि मैथू डिनर के लिए आने वाला है पर फिर भी वो एड़ ज़ेस कर लेते है Isabella कहती है कि मैरे फादर से मिलो उन पर अच्छा इंप्रेशन तुम जमाना इस अवेला के फादर एक poet होते है इसके बाद जब इनर टेबल पर होते है तो फादर poetry में किस तरह से inspiration आती है इसके बारे में बात करे होते है पर इस पर मैंतु का थोड़ा भी धान नहीं होता है इस पर उचिर जाते हैं और कहते हैं क्या तुम सोच रहे थे मैंतु कहने रहा हार्मोनी है फादर जब इस सब सुनते है तो इंप्रेस्ट हो जाते है फादर थियो कहते है कि तुमारे जनरेशन में भी इस तरह से चीज़ों को देखा जा सकता है थियो के पॉलिटिकल ओपिनिन बहुत ही स्ट्रॉंग है और हमेशा उसे सब चीज़े गरत लगती है इस वज़े से फादर उसे ताना मारते है इस वज़े से फादर और उसका थोड़ा सा जगड़ा होता है एक्च्वल में लीजावेल के फ तुम यही रुखने वाले हो और यह डिसाइड कर लेता है जब थियो और मैथ्यू बात करते है तो इनकी बातों से हमें पता चलता है कि हमेशा इन दोनमें कंफ्लिक्ट होती है कंफ्लिक्ट है इसका मतलब यह नहीं कि अच्छे फ्रेंड्स नि बन सकते फिर भी इनमें बह लगता है और सोने के लिए चला जाता है सुभा मैथ्यो को इजाबला अपने हाथों से मैथ्यो के अइलेड्स गिले कर इफ पास यह देखती है और ग कछन को में बहुत ही इंत्यु ऑधर एम नहीं मैथ्यों अक्यले रहते हैं तो हमारे पास दोने हाले दुसके निभ बन सकते हैं मैं तुकेता है क्या तुम दोनों को इससे कोई भी प्रॉल्म नहीं है इसाबेला कहती है कि एक्चुल में मेरा आइडिया था यहाँ पर इसाबेला होती है पर फिर भी थियो बात करने लग जाता है थियो और इसाबेला एक दूसरे को अपना ही पार्ट समझते है जब इनका बर्थ हुआ था तो एक दूसरे की बाड़ी से जुड़े हुए थे इसी वज़े से एक दूसरे से वह शर्म नहीं करते हैं जैसा मैथ्यू को लग रहा था कि इन दोनों में कोई फिजिकल रिलेशन्शिप होगी तो ऐसा कोई भी नहीं है यह दोनों अपने माइ इस नहीं कर पाया तो उन्हें एक देर करने होती है एक पुरानी मुवी में उस मुवी के कैरेक्टर आर्ट म्यूजियम से भागते-भागते बाहर निकल गए थे उन्होंने बहुत ही कम वक्त में किया था अभी इन्हें भी आइडिया आती है कि उन्हें भी ये करना यह दोनों से मना लेते हैं और यह करकर भी आते हैं ऐसी अजीब हो गरीब लाइफस्टाल जी कर यह सब खुश है गर में थियो और इजाबेला इन दोनों में जो भी रिलेशनशिप है इसे मैं तो ज़रा अनकमफटेबल है इसे समझ में नहाता कि यह चलता क्या है एक दिन व और थियो एक मूen का सिन करकर दिखाता है और मैरे इसाबेला इसे पहचान नहीं पाते यह हूज इन दोनों को डेर देता है कि उसके सामने इन दोनों को इंटिमेट होना है मैदीव यह सुना कर डर जाता है वह घहता है कि पलीज मुझे इस सब में इनवाल मत करो मैध्यो क सामने इसावेला अपने कबड़े उतारती है मैथ्यू यह सब करना नहीं चाहता तो जल्दी से वहाँ से भागता है पर थियो उसे रोक लेता है मैथ्यू और इसावेला इंटिमेंट होते हैं और इसावेला का फर्स टाइम था यह सब देख रहा है इसके बाद मैथ्यू और इजाबेला अपनी रिलेशन्शिप कनटीनिऊ करते हैं अपना हिस्सा बना लिया है तियो मैथ्यो को कहता है कि तुम मुझे पसन हो पर कभी भी ये मत बोलना कि तुम हमारा पार्ट हो तुम हमारे फ्रेंड हो पर फिर भी हमेशा से हम दोनों ही थे और हम ही रहेंगे ये मैथ्यो के लिए अजीब है पर फिर भी भी इसे जाने देता है थियो और इजावेला बहुती कॉसली लाइफस्टाइल जीते हैं बहुती कॉसली वाइन पीते हैं अलग-अलग चीजे करते हैं इसे वज़े से उन्हें बहुत सारे पैसे लगते हैं उनके फादर उनके लिए जो पैसे छोड़ कर जाते हैं वो अब खतम हो चुके हैं उनके पास घर में कुछ वो खा सके इसके पर सही से पैसे नहीं है ये तीनों अब थोड़ा-थोड़ा काम करते हैं और घर चलाते हैं मैथ्यो और इजावेला में जो रिलेशन्शिप अब हो रही है इससे देखकर थियो अब जरा जेलस है एक दिन जब वो अपने कॉलेश में होता है तो वो एक लड़की उसे बात करने लग चाती है ये दोनों अपडेट पर जाने वाले हैं एक दिन ये सब बात्रूम में हैं और सब मिलकर नहा रहे हैं थियो और मैथ्यू बात करते हैं अमेरिकन सोलजर वियंदाब में वार कर रहे हैं ये थियो को सही नहीं लगता थियो सब अमेरिकन्स को इसके लिए ब्लेम करता है मैथ्यू कहता है कि इस तरह से नहीं है हमें फोर्स किया जाता है President ने order दिया और कोई यंगस्टर अगर वार के लिए नहीं जा रहा तो उसे जेल में डाल सकते हैं इसलिए Matthew आज से भाग कर Paris में एजूकेशन ले रहा होता है यह हमार time period जो चल रहा है यह 1960s का है Matthew कहता है कि मैं violence पर believe नहीं करता अगर reward करना ही है तो वो शान्दी से करना चाहिए इस पर भी यह दोनों disagree करते है Isabella इनकी बात प्रोग लीती है Isabella Matthew से कहते है क्या तुम हम दोनों से पैर करते हो इसका कोई prove दे सकते हो Matthew कहता है कि कैसे मुझे prove देना है Isabella उठती है और razor राती है Matthew और Isabella यह दोनों मिलकर उसके pubic hairs काटना चाहते है Matthew इन दोनों पर बहुत ही चिट जाता है वो कहता है कि तुम यह सब जो कर रहे हो यह सब गलत है तुम हमेशा बच्चों की तरह ही सब को चीज़े करते हो तुम्हें कभी ना कभी तो grew होना ही पड़ेगा वो अब Isabella को चिट कर कहता है कि तुम्हें तो कोई भी चीज़े से पता नहीं है तुम्हारा कभी भी boyfriend नहीं था तो इसी वाज़े तुम कभी date पर नहीं करी हो तुम्हें जो भी सब कहता है यहीं तुम करती हो Matthew फिर Isabella को proper date पर लेकर जाता है जब यह दोनों घर पर आते हैं तो Theo एक लड़की के साथ होता है Theo और वो लड़की intimate होते हैं तो इसके आवाज इजावे लगवाते हैं यह आवाज सुनकर वो disturb हो जाती है जेलस मैंसुस करती है और बहुत रोती है एक बार फिर से Theo और Matthew wine पी रहे होते हैं पैरिस में revolution चल रही है इसके बारे में Theo बात करता है Matthew उस पर उसे कहता है कि तुम जो सब कहते हो इस पर हम विलिव नहीं करता तुम सब बाते करते हो पर actual में street में तुम नहीं जाते है तो बाते करने से कुछ भी नहीं होता तुमें अगर सर्चुन में यह सब लगता है तुमें street पर जाना जाए है थोड़ी देर में Isabella भाहा आती है और इन दोनों को hall में लेकर जाती है जब Isabella और थियों छोटे थे तो एक train बनाते थे उसके अंदर ही सोते थे यह इन दोनों को वहाँ लेकर जाती है और यह तीनों अपसो हो जाते है सुबह हम देखते हैं कि मदर फादर आते हैं यह इन दिनों को इस train में देखते हैं यहाँ क्या चल रहा होगा इसे और जुम कर लेते हैं फादर को बहुत ही बुरा लगता है यह किसी को भी नहीं उठाते हैं और चेक लिखकर वहाँ से चले जाते हैं दिन में बहुत ही लेट इसबेला उठती है यह चेक वह देखती है तब उसे समझ में आता है कि उसके मदर फादर यहाँ आ चुके हैं अपने पैरेंस को वह फिर से फेस नहीं कर पाएगी इसे बहुत है गिल्टे में सुस होता है यह कूपाइप लेती है और पूरे घर को गैस करेगी और इसी गैस में मर जाएगी यहों डिसाइड करती है यहों करना स्टार्ट भी करती है पर नीचे स्ट्रीट पर रिवोलेशन चल रही है इसका एक पत्थर आता है और खेटगी को तोड़ देता है मैथ्यो और थ्यो भी अब उट जाते नीचे जो सब लोग है इनमें वो जॉइन हो जाते है आगे पुलिस कड़े हुए है और इन सब लोग को रोक रहे है थ्यो डिसाइड करता है कि अगर उसी इस क्राउड को ब्रेक करना होगा तो वाइलन्स ही और चूस करेगा वो आगे जाता है और पत्थर मारने लग जाता है मैथ्यो उसे रोकनी कोशिश करता है पो रोक नहीं पाता थ्यो के साथ इसावेला भी आगे बढ़ती है मैथ्यो इस सब में बाट नहीं ले सकता तो वाहा से भाग जाता है फुलिस फिर चार्च करते है और सब लोग भागने लग जाते है यहीं मूवी एंड हो जाती है अब एंडिंग क्या होई इसके बारे में हम बात करते है जो रिवल्यूशन इस मूवी में दिखाए गई है यह सिर्फ क्यारेक्टर्स के बीच में जो कन्फिक्ट है यह दिखा रही है थियो और इसाबेला ट्विन ब्रदर और सिस्टर से जब इनका जन्व हुआ था तो एक दूसरे से जुड़े हुए थे हमेशा इन में एक बड़ी अटेजमेंट थी कभी एक दूसरे को अलग नहीं मानते थे इसाबेला को कभी ना कभी डेट करना था तो इसलिए वो मैथ्यू को डेट कर रही थी तो इस चीज से ज़रा जेलस होने लग गया क्योंकि अपना ही एक पार्ट किसी और के साथ है तो यह उसे गलत लगा यही चीज इसाबेला ने भी महसूस की इसाबेला को कभी कभी लगता था कि थियो से उतना प्यार करती है यह सब गलत है पर इसके मन में एक कन्फिक्ट थी इसकी पैरेंस को अगर पता चल गया तो वो सुसाइट कर लेगी कि हमेशा उसके मन में था मूवी के लास्ट में उसकी पैरेंस को पता चल गया और हो सुसाइट कर रही थी पर नीची रिवोलिशन चल रही थी उसका पत्थर उपर आ गया और इनकी जान उन्होंने बचा ली यह जो रिवोलिशन है कि उनकी माइंड की स्टेट है थियो और इसाथ रहे कि कभी भी सुसाइटी एक्सेप्ट नहीं कर गी मैं थो हमेशा यही चीज उन्हें याद करा कर देता था लास्ट में थियो और इसावेला रिवोल्ड करकर उठते हैं मूवियों में पुलिस के खिलावी रिवोल्ड हम देखते हैं पर एक्चुल में सुसाइटी के खिलावी रिवोल्ड है मैं तो इन सब में पार्ट नहीं ले सकता तो इनकी लाइफ से वो एक्जिट हो जाता है इसी तरह से ही मूवी एंड हो जाती है मैं फिर से एक बार क्लियर करना चाहता हूँ कि थियो और इसाबेला इन दोनों में कोई भी इंसेस्ट की रिलेशन्चिप नहीं थी यह दोनों एक दूसरे को एक मानते थे इसी वज़े से एक दूसरे के साथ रहना चाहते थे यही आज के वीडियो हम कतम करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल इंडूपिशन आइकों दबाने भी मत भूलिया अब फिर से मिलेंगे और एक अमीजिंग मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये